हेलो मेरे बिहार के प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे। चलिए दोस्तों, एक बार फिर से मैं आप लोगों के लिए जीके जीएस जो बिहार भर्ती सिपाही परीक्षा है उसके लिए जो हमारा सीरीज चल रहा है जीके जीएस का, उसके लिए मैं लगातार तन मन धन से लगा हुआ हूं दोस्तों आप लोगों के लिए। अगर आप लोग बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा से एक सीट चाहिए आपको तो दोस्तों हमारे चैनल edufiber से जरूर जुड़ जाइए। ठीक है दोस्तों, लगातार आप लोगों को क्लासेस दी जा रही है दोस्तों, जीके जीएस मैथ हर एक सब्जेक्ट है। ठीक है दोस्तों, तो आपका काम सिर्फ इतना है कि आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए और साथ ही हमारे चैनल को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा लेट ना करते हुए मैं आज ज्योग्राफी का सेट सिक्स, कौन सा सेट सिक्स लेके आया हूं, जिसमें आप लोगों के एग्जाम के जितने भी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आज मैं आपको सिंपल और धमाकेदार तरीके से कराने वाला हूं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिए एक मिनट, देखिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है आपसे। देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है। तो कोंकण रेलवे कार्पो कार, कॉरपोरेशन का मुख्यालय कहाँ पे है? नवी मुंबई। कहाँ पे है? नवी मुंबई में। कहाँ पे दोस्तों? नवी मुंबई। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इससे जुड़ा फैक्ट। ठीक है दोस्तों, चलिए देख लेते हैं फैक्ट। देखिए अगला क्वेश्चन फैक्ट, ठीक है, कोंकण रेलवे किस पर्वत श्रेणी में से है? देखिए कोंकण रेलवे किस पर्वत श्रेणी में से है? वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, नीलगिरी पहाड़ी या अरावली। तो आप लोगों को पता होगा जो कोंकण रेलवे है ना, ये आपको मिलेगा वेस्टर्न घाट। ठीक है, और वेस्टर्न घाट किसे कहा जाता है? प्रायद्वीप भारत को आप लोग जानते होंगे। तो वेस्टर्न घाट किसको बोलेंगे? जो पश्चिम में पाए जाते हैं, इस घाट को क्या बोलेंगे? वेस्टर्न घाट, और इसको ईस्टर्न घाट। ठीक है, और ये दोनों घाट कहाँ पे मिलते हैं? नीलगिरी में। कहाँ पे मिलते हैं? नीलगिरी में। ठीक है दोस्तों, तो आई होप आप लोग को समझ में आएगा। चलिए देखते हैं अगला, इससे जुड़े और फैक्ट देख लेते हैं हम लोग। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि कोंकण रेल मार्ग पश्चिमी वेस्टर्न घाट पर्वत श्रेणी से है। ठीक है, और होकर गुजरती है यह रेल मार्ग रोहा महाराष्ट्र से मंगलोर कर्नाटक तक 760 यानी कि सात सौ साठ किलोमीटर लंबा है और इस पूरे रेल मार्ग पर यातायात 26 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे से प्रारंभ हुई थी। ठीक है दोस्तों, तो ये रहे आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न पर। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित राज्यों का क्षेत्रफल के अनुसार क्रम में रखें और सही विकल्प का चुनाव करें। ठीक है, इन राज्यों का क्षेत्रफल के अनुसार क्रम में रखना। तो सबसे पहले भारत का क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। कौन है? राजस्थान है। ठीक है, राजस्थान है। उसके बाद सेकंड में आता है मध्य प्रदेश। कौन आता है? मध्य प्रदेश। और थर्ड में आता है महाराष्ट्र और फोर में आएगा आंध्र प्रदेश। तो पहले कौन आना चाहिए? राजस्थान, सी, ठीक है। तो पहले सी देखिए तीनों में है, सेकंड में मध्य प्रदेश, सी के बाद ए आना चाहिए, तो ए दोनों में है, ठीक है। तीसरा क्या है? तीसरा महाराष्ट्र, तो डी आना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो गया? राइट आंसर, ठीक है दोस्तों। ये इस तरह के क्वेश्चन बहुत बार फ्रेम किए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। एक तरफ राजधानी देगा या फिर क्षेत्रफल देगा या फिर जनसंख्या देगा और आपको अरेंज करना होगा, ठीक है, सीक्वेंस वाइज, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। आपको आराम से प्रैक्टिस करना है इस, इन सब प्रश्नों को, ठीक है। चलिए देखिए अब इससे जुड़े फैक्ट देख लेते हैं हम लोग। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर और राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर और महाराष्ट्र का कितना है? तीन लाख सात हजार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर और आंध्र प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? एक लाख सिक्सटी थाउजेंड दो सौ पाँच वर्ग किलोमीटर। इस प्रकार इनका सही क्रम क्या होगा? सी ए डी बी, ठीक है, अतः विकल्प सी इसका क्या है? राइट आंसर है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन होगा? गोवा। कौन होगा? गोवा, ठीक है। और गोवा कहाँ पे स्थित है? ये देखिए महाराष्ट्र का इस पॉइंट पे है, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ ये हो गया महाराष्ट्र, यहाँ तक शुरू होगा कर्नाटक, ठीक है। तो ये रहा आपका बिंदु, छोटा सा एकदम छोटा सा है, ठीक है, गोवा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फैक्ट इससे जुड़े। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि भारत के उनतीस राज्यों में क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा सबसे छोटा राज्य है और गोवा का क्षेत्रफल तीन हजार सात सौ दो वर्ग किलोमीटर है और तीस मई उन्नीस सौ सतासी को इसे भारत के कितने पच्चीसवें राज्य के रूप में मान्यता दी गई है, ठीक है दोस्तों। चलिए आप देखते हैं अगला प्रश्न, ठीक है। देखिए दोस्तों आज जो है ना पटना में बहुत ज्यादा गर्मी भी है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि गर्मी एकदम बेहाल करके रखी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि सबसे लंबी तटीय रेखा वाला राज्य, तो सबसे लंबी तटीय रेखा वाला राज्य कौन सा है? गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। तो कौन सा होगा? गुजरात। कौन होगा? गुजरात। ये वाला क्षेत्र भारत का, ठीक है, यहां से, ठीक है। तो गुजरात का जो है सबसे ज्यादा क्या है? तटीय दूरी, ठीक है। चलिए ऐसे ऐसे भारत जाता है ना इस तरह से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इससे जुड़े फैक्ट देख लेते हैं हम लोग। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि भारत में सबसे लंबी तटीय रेखा सिक्सटीन यानी कि सोलह सौ किलोमीटर है, किसका? गुजरात राज्य का। किसका? गुजरात राज्य का। और अभी गुजरात में बिपरजॉय जो भयानक तूफान चक्रवात जो है आया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आप देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि किस राज्य की समुद्री सीमा नहीं है? बताइए किस इनमें से कौन से राज्य का समुद्री सीमा नहीं है? किसका नहीं है? राजस्थान का नहीं है, महाराष्ट्र का है, गोवा का है, गुजरात का है, तो राजस्थान का नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आप देखते हैं फैक्ट।
देखिए फैक्ट क्या, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? बताइए कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी सीमा रेखा चीन के साथ लगा हुआ है? अरुणाचल प्रदेश का। किसका? अरुणाचल प्रदेश का, ठीक है। इधर जो भारत, ठीक है, ये जो क्षेत्र है ना, तो ये अरुणाचल प्रदेश का जो है सीमा किसके साथ लगा हुआ है? चीन के साथ, ठीक है। चलिए देखिए अगला, इससे जुड़े फैक्ट देख लेते हैं हम लोग। फैक्ट क्या बता रहा है कि भारत के जम्मू कश्मीर, हिमा हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम तथा अरुणाचल प्रदेश की सीमाएं चीन से जुड़ी हुई है। किससे जुड़ी हुई है? चीन से। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि भारत के किन राज्यों की सीमाएं म्यांमार के साथ लगती है? तो म्यांमार के साथ इनमें से कौन से भारत के राज्यों की सीमाएं लगती है बताइए? मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, ये चारों ही लगते हैं, ठीक है। तो देखते हैं इससे जुड़े फैक्ट, ठीक है। देखिए फैक्ट क्या पूछ रहा है, म्यांमार की सीमाएं भारतीय राज्यों मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश से मिलती है, ठीक है। तो आप देखिए अगला प्रश्न, ठीक है। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पहले नेफा के रूप में जाना जाता था? बताइए नेफा के रूप में कौन सा राज्य सबसे पहले जाना जाता था? अरुणाचल प्रदेश। कौन जाना जाता था? अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो देखते हैं इससे जुड़े फैक्ट। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि असम के उत्तरी भाग में पूर्वी हिमालय की गोद में स्थित अरुणाचल प्रदेश पहले उत्तरी पूर्वी सीमांत प्रदेश नेफा नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, फ्रंट, ठीक है, नेफा के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, ठीक है दोस्तों। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है कि न्यूनतम एवं अधिकतम तापमान का अंतर निम्न में से किस स्थान पर होगा? न्यूनतम सबसे कम और सबसे ज्यादा अधिक तापमान का जो एक क्या है अधिकतम तापमान का अंतर बोला गया है, तो ये कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको? दिल्ली में देखने को मिलेगा। कहाँ पे? दिल्ली में, ठीक है। चलिए देखते हैं इससे जुड़े फैक्ट। फैक्ट क्या बता रहा है कि तापांतर पर सर्वाधिक प्रभाव महाद्वीपीयता का पड़ता है, अर्थात जो स्थान समुद्र से जितनी अधिक दूरी पर होगा उसमें न्यूनतम एवं अधिकतम तापमान का अंतर सबसे अधिक होगा, ठीक है। और दिल्ली को छोड़कर उपयुक्त तीनों महानगर समुद्र तट पर स्थित है, अतः दिल्ली में तापांतर क्या होगा? सबसे ज्यादा होगा, यानी कि तापांतर सबसे ज्यादा कहाँ पे होगा? जो समुद्री दूरी से ज्यादा दूर में होगा, ठीक है। तो बाकी तीनों देखिए, चेन्नई भी समुद्र के पास है, त्रिवेंद्रम और, और मुंबई भी है, दिल्ली नहीं है, तो इस कारण से दिल्ली क्या है, इसमें तापांतर सबसे ज्यादा होगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा राज्य स्थलरुद्ध है, लैंडलॉक कंट्री, ठीक है। तो स्थलरुद्ध कौन सा राज्य है? गुजरात, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार। बिहार आपका स्थलरुद्ध है, यानी कि बिहार की सीमा समुद्री सीमा से नहीं लगता है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं इससे जुड़े फैक्ट, ठीक है।
देखिए फैक्ट क्या पूछा गया है कि स्थलरुद्ध राज्य यानी कि लैंडलॉक्ड स्टेट वे होते हैं जो चारों ओर स्थल से घिरे होते हैं, यानी कि जो स्टेट चारों ओर स्थल से घिरे होते हैं, ठीक है, जिनकी सीमाएं समुद्र से लगी होती है वे स्थलरुद्ध राज्य नहीं होते। मैंने बताया कि ऐसे राज्य जिनकी सीमाएं समुद्री भाग से लगा है वो स्थलरुद्ध यानी कि लैंडलॉक स्टेट में नहीं आते हैं, ठीक है। और अतः उपयुक्त विकल्पों विकल्पों में से बिहार ही ऐसा राज्य है जिसकी सीमा समुद्र से नहीं लगती है, ठीक है। चलिए आप देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित कौन नहीं है बताइए? झांसी मध्य प्रदेश, झांसी कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। चलिए देखते हैं फैक्ट इससे जुड़े। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि झांसी उत्तर प्रदेश का जिला है जिसकी सीमाएं मध्य प्रदेश से लगती है, शेष सभी जिले उसी राज्य के हैं, ठीक है। चलिए आप देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न पूछा गया है कि संघ शासित प्रदेश दादरा और नागर हवेली भारत में निम्न में से किन राज्यों के बीच स्थित है? तो किन राज्यों के बीच स्थित है? मध्य प्रदेश, गुजरात, गुजरात महाराष्ट्र। तो आपका है गुजरात और महाराष्ट्र के बीच में स्थित है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़े फैक्ट। देखिए संघ शासित प्रदेश दादरा नगर हवेली गुजरात और महाराष्ट्र राज्यों के मध्य स्थित है, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित राज्यों की सही राजधानी को सुमेलित करें। देखिए राज्य है और राजधानी आपको मिलान करना है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज्यादा फ्रेम होते हैं, ठीक है। तो देख लीजिए मिजोरम, मिजोरम का आइजोल, आइजोल, ठीक है। नागालैंड, नागालैंड का कोहिमा, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश का ईटानगर और इम्फाल किसका होगा? मणिपुर का। तो ए का फोर, ए का फोर दोनों में है और बी का थ्री, तो बी का थ्री इसमें है, दोनों में है। सी का क्या? अरुणाचल प्रदेश का ईटानगर दो, ये सी नंबर आपका राइट आंसर हो गया, ठीक है दोस्तों। चलिए आप देखते हैं इससे जुड़े फैक्ट। आज बहुत ज्यादा गर्मी है पटना में दोस्तों, ठीक है। देखिए मिजोरम की राजधानी आइजोल, मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल है। और नागालैंड की राजधानी कोहिमा और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर। और मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। सबसे आसान क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न को। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप असम के किस जिले में स्थित है? माजुली द्वीप के बारे में जानते हैं ना, असम, ठीक है। कौन नदी पे? ब्रह्मपुत्र नदी पे विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है जिसको हम लोग द्वीप बोलते हैं, ठीक है, द्वीप। तो वो द्वीप किस जिले में है? जोरहट में। कहाँ है? जोरहट में, ठीक है। चलिए देखते हैं इससे जुड़े फैक्ट। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि ब्रह्मपुत्र नदी पर बना माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है जो कि असम के जोरहट जिले में है। कहाँ पे है? जोरहट जिले में है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न।
देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत का एकमात्र राज्य कौन है जिसकी सीमाएं सिक्किम से मिलती है? देखिए इनमें से भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी सीमाएं किसके साथ मिलती है? सिक्किम के साथ। तो सिक्किम के साथ किसका मिलेगा? असम का, पश्चिम बंगाल का, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश। तो पश्चिम बंगाल का मिलेगा। किसका? पश्चिम बंगाल का, ठीक है। दार्जिलिंग सुने होंगे आप लोग, ठीक है, वहीं पे उसका टच होता है। तो देखिए सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को बाईसवें राज्य के रूप में सिक्किम भारत का राज्य बना, ठीक है। और भारत में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा और क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा के बाद दूसरा राज्य कौन? सिक्किम। जनसंख्या के दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? सिक्किम, ठीक है। और यह नेपाल एवं भूटान के बीच स्थित स्थलरूढ़ यानी कि लैंडलॉक राज्य है। और चीन का स्वायत्त प्रदेश तिब्बत उत्तर में, पश्चिम में नेपाल, पूर्व में भूटान और दक्षिण में भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल की सीमाएं सिक्किम से लगी हुई है। किससे लगी हुई है? सिक्किम से लगी हुई है, ठीक है। चलिए आप देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत में वो राज्य जहां केवल तीन से चार माह तक शुष्क मौसम रहता है। शुष्क मौसम कहाँ पे रहेगा बताइए? हिमाचल प्रदेश में रहेगा। कहाँ पर रहेगा? हिमाचल प्रदेश। शिमला जाते हैं ना आप लोग, शिमला गर्मी छुट्टी मनाने जाइए, घूमिए, ठीक है। चलिए देखते हैं फैक्ट। हिमाचल प्रदेश देश का ऐसा राज्य है जहाँ केवल तीन से चार माह तक शुष्क मौसम रहता है। यहाँ गर्मी की तुलना में जाड़े में अधिक वर्षा होता है, ठीक है। यहाँ गर्मी की तुलना में जाड़े में अधिक वर्षा होता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न क्या है कि मध्य प्रदेश राज्य कितने राज्यों से घिरा हुआ है? तो मध्य प्रदेश राज्य कितने राज्यों से घिरा हुआ है? पांच राज्यों से। कितने? पांच, ठीक है। चलिए देख लेते हैं वो राज्य कौन कौन सा है, ठीक है। चलिए देखिए, देखिए मध्य प्रदेश के उत्तर में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के उत्तर में उत्तर प्रदेश, ठीक है, और उत्तर पूर्व में छत्तीसगढ़ और दक्षिण में महाराष्ट्र, ठीक है, और पश्चिम में राजस्थान तथा गुजरात है। कौन है? गुजरात, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है कि विश्व के सर्वाधिक ठंडे स्थानों में दूसरे स्थान पर है। विश्व के सर्वाधिक ठंडे स्थानों में भारत का कौन सा स्थान है जो दूसरे स्थान पर आता है? द्रास, जम्मू कश्मीर। कौन है? द्रास, जम्मू कश्मीर, ठीक है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं फैक्ट इससे जुड़े। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि जम्मू कश्मीर के द्रास क्षेत्र में सबसे कम तापमान पाया जाता है। द्रास को गेटवे ऑफ लद्दाख भी कहा जाता है। देखिए ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है कि गेटवे ऑफ लद्दाख निम्न में से किस स्थान को कहा जाता है? तो द्रास जम्मू कश्मीर को। किसको? द्रास जम्मू कश्मीर को, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न में पूछा गया है कि भारत का national atlas and thematic mapping organisation निम्नलिखित में से किस स्थान पे हुआ था, ठीक है, अवस्थित है, ठीक है। तो किस स्थान पे अवस्थित है? कोलकाता। कोलकाता की पेप्सी याद है ना। चलिए कोलकाता पे, कहाँ पे? कोलकाता में। देखते हैं फैक्ट। देखिए फैक्ट क्या है कि national atlas and thematic mapping organisation का मुख्यालय कोलकाता में, कहाँ पे है? कोलकाता में, ठीक है। ये संगठन भारतीय सर्वेक्षण विभाग के अंतर्गत कार्यरत है, ठीक है। और भारतीय सर्वेक्षण विभाग मानचित्र कला और की की राष्ट्रीय आवश्यकताओं की पूर्ति भी करता है। कौन? यही, ठीक है, कोलकाता में जो है क्या थीमेटिक मैपिंग ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न, ठीक है। देखिए बांग्लादेश से भारत का कौन सा राज्य सटा नहीं है? बांग्लादेश से भारत का कौन सा राज्य सटा नहीं है? देखिए मणिपुर, मेघालय, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? मणिपुर राज्य ऐसा है जो बांग्लादेश से सटा हुआ नहीं है, ठीक है। चलिए देखते हैं फैक्ट कि भारत के पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों की सीमाएं बांग्लादेश से छूती है, ठीक है, लेकिन मणिपुर की नहीं छूती है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि यूरोपीय देश पोलैंड के समान भारत का कौन सा राज्य बृहद है? देखिए पोलैंड के समान ही भारत का एक राज्य है, ठीक है, तो कौन सा राज्य है? एमपी, मध्य प्रदेश। कौन सा है? एमपी, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फैक्ट इससे जुड़े देख लेते हैं। देखिए फैक्ट क्या पूछा गया है, देखिए फैक्ट, ठीक है, यूरोपीय देश पोलैंड का कुल क्षेत्रफल कितना है? कितना है बताइए? तीन लाख बारह हजार छह सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो देखिए बिहार का भी कितना है, इतना, उड़ीसा, मध्य प्रदेश का लगभग उतना ही है, तीन लाख के आसपास ही है, ठीक है। तो इसलिए बोला जाता है कि हम लोग का मध्य प्रदेश और विदेश का पोलैंड एक समान है। यूरोप के देश दोस्तों बहुत छोटे छोटे हैं, ठीक है, यूपी अकेले काफी है बहुत सारे देशों से, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है कि मध्य प्रदेश का पंचमढ़ी रिसोर्ट किस पर्वत श्रृंखला में? पंचमढ़ी रिसोर्ट ये आपका एमपी में किस जगह पे है, कौन से पर्वत श्रृंखला में बताइए? सतपुड़ा। कहाँ है? सतपुड़ा श्रृंखला में। कहाँ पे है? सतपुड़ा श्रृंखला में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इससे जुड़े और भी फैक्ट। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि पंचमढ़ी मध्य प्रदेश स्थित पर्वतीय स्थल है जो सतपुड़ा श्रेणी में है। कहाँ पे है? सतपुड़ा श्रेणी में है, जिसकी मीटर कितना मीटर है? एक हजार सड़सठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इसे सतपुड़ा की रानी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सतपुड़ा की रानी। किसे कहा जाता है बताइए? पंचमढ़ी को कहा जाता है सतपुड़ा की रानी, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन पंजाब की सीमा पर नहीं है? बताइए ऐसा कौन सा राज्य है जो पंजाब की सीमा के साथ उसकी सीमा रेखा साझा नहीं होती है? तो राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल। तो किसकी नहीं होगी? उत्तरांचल की नहीं होगी। उत्तरांचल तो ऊपर में है, ऊपर में कहाँ पे है? यूपी के ऊपर और हिमाचल प्रदेश के नीचे, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं इससे जुड़े फैक्ट, ठीक है। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि वर्तमान में उत्तराखंड की सीमा पंजाब को नहीं छूती है और पंजाब के दक्षिण में राजस्थान है, उत्तर में जम्मू कश्मीर है और पूर्व में हिमाचल प्रदेश वो हरियाणा तथा पश्चिम में पाकिस्तान है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न पूछा गया है कि शिमला से जुड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग जो भारत को तिब्बत से जोड़ता है, किससे? भारत को तिब्बत से जोड़ता है, ये कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है? एन एच ट्वेंटी टू। कौन सा है? एन एच ट्वेंटी टू, ठीक है। चलिए देख लेते हैं फैक्ट इससे जुड़े। फैक्ट क्या बता रहा है कि राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 22 जो अंबाला से सिपकी ला तक और शिमला को तिब्बत से जोड़ता है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक जोड़ता है। बताइए राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक किसको जोड़ता है? दिल्ली से अमृतसर। किसको जोड़ता है? दिल्ली से अमृतसर को जोड़ता है, ठीक है। और देख ही रहे हैं कितना गर्मी है आज, ठीक है दोस्तों। चलिए अब देखिए फैक्ट इससे जुड़े कि राष्ट्रीय राजमार्ग एक दिल्ली से अमृतसर को जोड़ता है, जो मुंबई से कोलकाता राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या छह द्वारा तथा दिल्ली से कोलकाता राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो द्वारा जुड़े हुए हैं। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, ठीक है। इसको आपको नोट डाउन कर लेना है क्योंकि एनएच से क्वेश्चन रहता ही रहता है, ठीक है। चलिए आप देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि उस भारतीय संघ क्षेत्र का नाम बताइए जिसकी साक्षर जनसंख्या की प्रतिशत सबसे अधिक है। बताइए कौन है? लक्षद्वीप है। कौन है? लक्षद्वीप, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फैक्ट इससे जुड़े। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि वर्ष 2011 की अंतिम जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षर केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है जो 91.8 परसेंट है, और दूसरा स्थान दमन और दीव है जो 87.1 परसेंट है, और तीसरा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह 86.6 परसेंट है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं आप लोग। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य छत्तीसगढ़ राज्य की सीमाओं को नहीं छूता? बताइए ऐसा कौन सा राज्य है जो जिसकी सीमा छत्तीसगढ़ राज्य के साथ नहीं लगता है? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र। तो छत्तीसगढ़ के साथ किसको नहीं लगेगा? पश्चिम बंगाल को नहीं लगेगा, ठीक है। तो चलिए आप देखते हैं फैक्ट। देखिए फैक्ट क्या है कि छत्तीसगढ़ राज्य की सीमा उत्तर प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र व मध्य प्रदेश राज्यों के साथ छूती है, लेकिन इसके साथ नहीं छूती है, पश्चिम बंगाल के साथ नहीं छूती है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें श्रीहरिकोटा स्थित है? तो श्रीहरिकोटा लॉन्चिंग स्टेशन, ठीक है, जहां से रॉकेट लॉन्च होता है, ये कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं फैक्ट इससे जुड़े। देखिए फैक्ट क्या बता रहा है कि श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील के मुहाने पर है, ठीक है। और यहाँ पर भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो, कौन है? इसरो, ठीक है, और का अत्याधुनिक प्रक्षेपण केंद्र स्थित है जहां से सैटेलाइट के प्रक्षेपण किए जाते हैं, ठीक है। सैटेलाइट प्रक्षेपण यहीं से होता है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न और इस सेट का अंतिम प्रश्न। तो इसमें क्या पूछा गया है कि किस राज्य को भारतवर्ष का चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो बताइए चीनी का कटोरा किसको कहेंगे?
आंध्र आंध्र प्रदेश को किसका कटोरा कहा जाता है बताइए आप लोग कमेंट करके। इसको मैंने सेट पहले के सेटों में कराया है। धान का कटोरा है आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश चीनी का कटोरा, किसका? चीनी का कटोरा, ठीक है। तो अब देख लेते हैं इससे जुड़े फैक्ट। उत्तर प्रदेश के उत्तरी, एक सेकंड, उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग पर स्थित मुजफ्फरपुर को भारत का चीनी का कटोरा, the sugar bowl of India के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर प्रदेश राज्य भारत में सबसे अधिक मात्रा में गन्ने का उत्पादन करता है। देखिए गन्ना का सबसे ज्यादा उत्पादन किस राज्य में होता है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है दोस्तों। तो ये थे आपको दोस्तों जीके जीएस का ज्योग्राफी सब्जेक्ट का सेट सिक्स, यानी कि सेट सिक्स के सारे प्रश्न, ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है उसको मैंने करा दिया, ठीक है। अगर आप लोग बिहार भर्ती परीक्षा में इस बार बैठने वाले हो दोस्तों, तो हमारे चैनल edufiber से जरूर से जरूर जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ आपके आपको सबसे बेहतर कंटेंट के साथ क्लासेस और सारे प्रश्नों का सटीक और सरल तरीके से कराया जा रहा है। और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं इसी तरह धमाकेदार अगले वीडियो में। जय हिंद।